नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार इक्कीस हजार छात्रों को मोबाइल टैब देगी। Jharkhand सरकार सूबे के 136 कल्याण आवासीय विद्यालयों में पढ़ने वाले इक्कीस हजार छात्रों को मोबाइल टैब देगी। बता दें, विद्यालय की कक्षा एक से बारहवीं तक के बच्चों को इसका लाभ मिलेगा। सरकार इस पर 26 करोड़ 25 लाख रुपए खर्च करेगी। बता दें, राज्य सरकार की योजनाओं की जानकारी का प्रसार हो, इसके लिए सरकारी स्कूलों को पहली से बारहवीं कक्षा तक के छात्रों को नोटबुक के पहले पन्ने पर सरकार की योजनाओं की जानकारी भी अंकित कराई जाएगी। कोरोना के कारण इन आवासीय बच्चों की पढ़ाई बाधित हो रही थी। बुधवार को मुख्यमंत्री hemant सोरेन की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। कैबिनेट में कुल इक्यावन प्रस्तावों को मंजूरी दी गई है। बता दें, कैबिनेट ने एक अन्य महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए पारा शिक्षकों से जुड़ी सहायक अध्यापक शिक्षक सेवा नियमावली को भी मंजूरी दे दी है। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या सिर्फ आवासीय विद्यालय के बच्चों को मोबाइल या टैब देना चाहिए या फिर सभी सरकारी विद्यालय के बच्चों को मोबाइल या टैब देना चाहिए। हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Jharkhand में 22 से बारिश शीतलहर जारी। उत्तर भारत से आए पश्चिमी विक्षोभ का असर खत्म होते ही ठंड फिर असर दिखाने लगा है। बता दें, पूरा राज्य शीतलहर की चपेट में है। राज्य में मौसम शुष्क है। सुबह में घना कोहरा तथा धुंध रहता है। वहीं मौसम साफ होने के बाद हवा की गति तेज हो जा रही है। ठंडी हवा चल रही है। राज्य के सभी जिलों का न्यूनतम तापमान पिछले दो से तीन दिनों में दस डिग्री सेल्सियस नीचे चला गया है। बता दें, धूप तेज रहने के बावजूद हवा में कनकनी है। जिलों का न्यूनतम तापमान सामान्य से छः डिग्री सेल्सियस तक नीचे चला गया है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि राज्य के कुछ जिलों में 22 जनवरी से हल्की बारिश हो सकती है। पेट्रोल पर छूट देने के लिए 901 करोड़ रुपए खर्च करेगी Jharkhand सरकार। Jharkhand सरकार ने राज्य के राशन कार्ड धारियों को दोपहिया वाहनों के लिए पेट्रोल सब्सिडी देने का निर्णय लिया है, जिस पर 901.86 करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान लगाया गया है। बता दें, राज्य कैबिनेट ने खाद्य विभाग के इस प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। चालू वित्तीय वर्ष के लिए एक सौ पॉइंट तीन नौ करोड़ रुपए की राशि Jharkhand आकस्मिक निधि से जारी कर दी गई है। लगभग डेढ़ महीने बाद कोई राज्य कैबिनेट की बैठक में कुल इक्यावन प्रस्तावों को स्वीकृति दी गई। पेट्रोल सब्सिडी योजना के लिए Cmsupport ऐप लॉन्च। मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना या Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत आने वाले गरीब राशन कार्डधारियों को उनके दो पहिया वाहन के लिए पेट्रोल सब्सिडी योजना के तहत रजिस्ट्रेशन के लिए ऐप लॉन्च किया है। बता दें, इसे आप Cmsupport ऐप या J S F S S dot jharkhand dot G O V dot in में जाकर इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। बता दें, आगामी 26 जनवरी 2022 से इस योजना के जरिए राशन कार्ड के लाभुकों को अपने दो पहिया वाहन के लिए प्रति माह अधिकतम 10 लीटर पेट्रोल के लिए प्रति लीटर पच्चीस रुपये की सब्सिडी यानी अढ़ाई सौ रुपये प्रति माह उनके बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से ट्रांसफर होगी।
खेती में मदद चाहिए तो Jharkhand सरकार को करे कॉल, नंबर जारी। Jharkhand सरकार ने किसानों की सुविधा के लिए एक शानदार पहल की है। बता दें, कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री बादल ने बुधवार को कॉल सेंटर का विधिवत रूप से ऑनलाइन शुभारंभ किया। इसके माध्यम से खेती किसानी करने वाले किसी भी तरह की मदद के लिए सरकार से संवाद कर सकते हैं। बता दें, toll free number, website, email या एसएमएस के माध्यम से किसान घर बैठे अपनी समस्या आसानी से दर्ज करा सकते हैं, अपने अहम सुझाव भी दे सकते हैं, जिसका लाभ अन्य किसानों को भी मिल सकेगा। बता दें, किसानों के लिए टोल फ्री नंबर एक आठ डबल जीरो एक दो तीन एक एक तीन छः, लैंडलाइन नंबर जीरो छः पाँच एक सात एक दो दो सात एक दो, वहीं व्हाट्सएप या एसएमएस नंबर आठ सात नौ सात आठ नौ एक दो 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 और वेबसाइट के सी सी Jharkhand डॉट इन जारी किया गया है। पारा शिक्षक अब कहलाएंगे सहायक अध्यापक, कैबिनेट की मिली स्वीकृति। बुधवार को Jharkhand कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में कुल इक्यावन प्रस्ताव पर मुहर लगी है, जिसमें जहां राज्य के पारा शिक्षकों की सेवा शर्त नियमावली को मंजूरी दी गई। इससे राज्य के बासठ हजार पारा शिक्षकों को इसका सीधा लाभ मिलेगा। वहीं अब राज्य के पारा शिक्षक सहायक शिक्षक कहलाएंगे। बता दें, कैबिनेट के अन्य फैसले के तहत कल्याण विभाग के अंतर्गत 136 आवासीय विद्यालय के इक्कीस हजार स्टूडेंट को राज्य सरकार मोबाइल टैब देगी। इसके अलावा पेट्रोल सब्सिडी योजना के तहत राशन कार्डधारियों को उनके बैंक अकाउंट में हर महीने दो सौ पचास रुपये देने संबंधी प्रस्ताव पर सहमति दी गई। बता दें, अन्य फैसलों के तहत Jharkhand खाद्य प्रसंस्करण उद्योग नीति का अवधि विस्तार भी दिया गया। इसके अलावा श्रम विभाग के नियुक्ति नियमावली संशोधन के प्रस्ताव मंजूरी मिलने के साथ ही नई नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। साथ ही कारखाने में सिलिकोसिस से प्रभावित व्यक्तियों को एक लाख एवं मृत्यु पर चार लाख रुपए देने का प्रस्ताव को भी हरी झंडी दी गई। बंगाल Jharkhand सीमा पर पुलिस ने इक्कीस ट्रक कोयला जब्त कर चौदह को किया गिरफ्तार। पश्चिम बंगाल के आसनसोल पुलिस ने कोयला के अवैध कारोबारों पर बड़ी कार्रवाई की है। बता दें, पड़ोसी राज्य Jharkhand के धनबाद जिले के विभिन्न इलाकों से बंगाल के विभिन्न इलाकों में भेजी जा रही अवैध कोयला की बड़ी खेप पकड़ी है। बता दें, बंगाल Jharkhand सीमा एनएच उन्नीस पर डुबुडी नाका के पास जांच के दौरान मंगलवार रात से बुधवार भोर तक नियमित अंतराल पर कुल 21 कोयला लदे ट्रकों को पकड़ा गया। बता दें, डीसीपी अभिषेक मोदी ने बताया कि 14 प्राथमिकी दर्ज की गई है। इन 14 ट्रकों में कोयला से जुड़ी कोई वैध कागज नहीं मिला। सीएम Hemant की पहल पर माली में फंसे Jharkhand के 33 श्रमिकों तक पहुंची मदद। गिरिडीह और हजारीबाग जिले के 33 मजदूरों के अफ्रीकी देश माली में फंसे होने की सूचना पर भारतीय दूतावास द्वारा की गई पहल अब रंग लाने लगी है। बता दें, वहां पर फंसे मजदूरों में बगोदर के तिरला निवासी दिलीप महतो ने बताया कि भारतीय दूतावास से संपर्क किए जाने के बाद हम लोगों को राहत मिला है।
बता दें, प्रवासी मजदूरों की लौटने की आसार बढ़ गए हैं। वहीं झारखंड सरकार की पहल पर भारतीय दूतावास ने खाने पीने की व्यवस्था कंपनी का स्थानीय ठेकेदार के माध्यम से कराए जाने की बात भी कही है। झारखंड सरकार का फैसला, नौकरी से हटाए जाएंगे दो सौ अंठावन होमगार्ड। Ranchi जिले में वर्ष 2016 में बहाल दो सौ अंठावन गृह रक्षक हटाए जाएंगे। बता दें, राज्य सरकार ने मेधा सूची निरस्त करते हुए गृह रक्षा वाहिनी सह अग्निशमन के डीजी को नए सिरे से वरीयता सूची जारी करने का आदेश दिया है। इटकी व नगड़ी के लिए विज्ञापन नहीं निकलने के बावजूद वहां बहाली हुई थी। बता दें, जिसकी संपूर्ण मेधा सूची ही निरस्त कर दी गई है। गृह रक्षा वाहिनी सह अग्निशमन के पूर्व डीजी एमबी राव ने ही मेधा सूची निरस्त करने से संबंधित अनुशंसा सरकार से की थी, जिसके आलोक में यह कार्रवाई हुई है। बता दें, अब नए सिरे से वरीयता सूची बनेगी, जिसमें ग्रामीण क्षेत्र के एक सौ छियासठ व शहरी क्षेत्र के बानवे गृह रक्षकों की सूची से हटाए जाएंगे। झारखंड में मंगलवार को पच्चीस सौ चौदह नए केस मिले हैं, जबकि अड़तीस सौ अंठानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में मंगलवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ नवासी है। भारत में दो लाख तिरानवे हज़ार चार सौ सोलह नए केस मिले हैं, जबकि दो लाख तेरह हज़ार सात सौ इकसठ मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या उन्नीस लाख तेरह हज़ार छः सौ सतहत्तर है। झारखंड की ताज़ा अपडेट जानने के लिए शाम पाँच बजे का वीडियो देखना ना भूले। स्नातक तक पढ़े व न्यूनतम पाँच वर्ष का अनुभव वाले पत्रकारों को मिलेगा बीमा का लाभ। सरकार ने झारखंड राज्य पत्रकार स्वास्थ्य बीमा नियमावली 2021 का संकल्प बुधवार को जारी कर दिया है। बता दें, जारी संकल्प के अनुसार इस बीमा योजना का लाभ बीमित पत्रकार के अलावा उनके पति, पत्नी व इक्कीस वर्ष तक के आश्रित दो अविवाहित बच्चों को मिलेगा। इस नियमावली के तहत कुल पाँच लाख रुपए तक का बीमा होगा। इसके लिए एक बीमा कंपनी से राज्य सरकार एमओयू करेगी। इसके लिए प्रीमियम की जो राशि निर्धारित होगी उसका अस्सी फीसदी राज्य सरकार व बीस फीसदी लाभुक पत्रकार को देना होगा। इस पर सरकार का अनुमान है कि राज्य सरकार का प्रति वर्ष दो करोड़ बाईस लाख चालीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये खर्च होंगे। वैष्णो देवी दर्शन के लिए बदल गई है तिथि। भारतीय रेलवे ने अपने तीर्थ यात्रियों के लिए एक महत्वपूर्ण घोषणा की है। बता दें, जनवरी महीने में वैष्णो देवी दर्शन के लिए रेलवे ने तीर्थ स्पेशल ट्रेन चलाने का निर्णय लिया था। अब रेलवे ने कहा है कि यह ट्रेन जनवरी 2022 में रवाना नहीं होगी। इसके लिए रेलवे ने नई तारीख की घोषणा कर दी है। बता दें, रेलवे ने कहा है कि देश में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए तीर्थ स्पेशल ट्रेन को तत्काल रद्द रखने का निर्णय लिया गया है। जनवरी 2022 के बदले अब तीर्थ स्पेशल ट्रेन 5 मार्च 2022 को वैष्णो देवी और उत्तर भारत दर्शन के लिए रवाना होगी।
जैक बोर्ड मैट्रिक और इंटर परीक्षा पर निर्णय जल्द। जैक के नए अध्यक्ष डॉक्टर अनिल महतो ने कहा है कि समय पर परीक्षा और रिजल्ट जारी करना उनकी प्राथमिकता होगी। वर्ष 2022 की मैट्रिक और इंटर की परीक्षा पर भी जल्द ही निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि योगदान देने के साथ ही वह परीक्षा से संबंधित कार्यों की पूरी जानकारी लेंगे और इस संबंध में जल्द ही निर्णय लिया जाएगा। जो परीक्षा नहीं हो सकी है उसे भी जल्द से जल्द कराया जाएगा। भाकपा माओवादियों के खिलाफ बड़ी कामयाबी, सरायकेला में पंद्रह आईडी बरामद। आतंकियों की दिल्ली के गाजीपुर मंडी को दहलाने की कोशिश नाकाम हो गई है। बता दें, कुछ इसी प्रकार की तैयारी नक्सलियों की झारखंड में भी थी, जिसे पुलिस ने नाकाम कर दिया। दरअसल भाकपा माओवादी के खिलाफ पुलिस के द्वारा सर्च अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में सरायकेला के पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली कि भाकपा माओवादी जिले के कुचाई इलाके में जगह जगह पर आईडी लगा रहे हैं, जिसके बाद पुलिस ने मामले पर तुरंत एक्शन लेते हुए सीआरपीएफ एक सौ सत्तावन बटालियन के छापेमारी टीम का गठन किया। सामूहिक दुष्कर्म मामले में पीड़िता के परिजनों से मिली गंगोत्री कुजूर। लोहरदगा के भंडरा प्रखंड में आदिवासी नाबालिग लड़की के साथ हुई सामूहिक दुष्कर्म मामले में पीड़िता के परिजनों से Ranchi के मांडर के पूर्व विधायक गंगोत्री कुजूर ने मुलाकात की। इस दौरान राज्य सरकार पर जमकर भड़ास निकाली। बोली कि झारखंड में एक बार फिर जंगल राज लौट आया है, अब यहाँ की बच्चियां तक सुरक्षित नहीं है। इसके बाद पत्रकारों से बात करते हुए पूर्व विधायक गंगोत्री कुजूर ने कहा कि हेमंत सोरेन सरकार में कोई भी सुरक्षित नहीं है, खासकर महिलाएं एवं बच्चियां। आए दिन सामूहिक दुष्कर्म की घटनाएं घटित हो रही है, सरकार कोई कदम नहीं उठा रही है। पूरे झारखंड में जंगल राज लौट आया है। मुआवजे के 18 प्रस्तावों को मंजूरी मिली। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी अंतर्गत राशि भुगतान की स्वीकृति प्रदान करने को लेकर जिला स्तरीय अनुश्रवण एवं निगरानी समिति की बैठक बुधवार को हुई। बैठक में समिति ने कुल उन्नीस मामलों में पीड़ितों को मुआवजा भुगतान के संबंध में विचार विमर्श किया। मुआवजा भुगतान से संबंधित 18 प्रस्तावों पर सहमति स्वीकृति प्रदान कर दी गई, जबकि एक मामले में मैनुअल जाति प्रमाण पत्र बिहार से निर्गत होने पर डीसी ने राशि भुगतान के लिए विभाग से मार्गदर्शन मांगने को कहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ अभी बताएं कि क्या सिर्फ आवासीय विद्यालय के बच्चों को मोबाइल या टैब देने से ऑनलाइन पढ़ाई में बाधा नहीं होगी, या फिर सभी सरकारी विद्यालय के बच्चों को मोबाइल या टैब सरकार को देनी चाहिए। अपना सुझाव अवश्य दें।